आज की रेश्पी ये चीज बॉल्स तो चलिए बनाना इस्टार्ट करते हैं पांच आलू लिए हम बड़े बड़े इसको बॉल करके हम ठंडा होने के लिए रख दिये थे क्योंकि अगर आलू ठंडा होता है तो उसके बॉल्स अच्छे बनते हैं मुजगेला चीज है जो हम 1500 ग्राम लिए है एक इंच अद्रक का टुकड़ा चार हरी मिर्चर एक चमच अद्रक लेसुन का पेष्ट है तेन चमच मैधा दो से तीन चमच ग्रेट क्रम्स है अधा चमच नमक आप इसे अपने स्वाधनों साहर डालेगा अब चाहे तो इसमें लाल मेस पाउडर भी डाल सकते हैं हम इसलिए नहीं डाल रहे हैं क्योंकि हमारे बच्चे अभी थोड़े छोटे हैं धन्यक पत्ति एक अरीब दो चमच है अब इन सभी को अच्छे से मैस करना है चलिए आप बास बना लेते हैं इसमें थोड़ा सा चीज डाल करके इतना बड़ा सेप लेना है इसको ऐसे कर देना है फिर इसमें चीज रखना है ऐसे ही हम सारे चीज बाल्स बनाएंगे अब हम कडाई में पूपिंग आल डाल दे रहा है यह थोड़ा गरम हो जाए यह मैदा है जो हम गाढ़ा पेस्ट बना लिए है इसमें थोड़ा सा नमक हम डाल दे बहुत थोड़ा सा यह ब्रेड करम है सबसे पहले हम मैदे की भोल में डालेंगे बाल्स को फिर हम ब्रेड करम में सारे डाल देंगे वेसे ही सारे बॉल को हम ब्रेख क्रम में अच्छे से घुमा देंगे कि चारो तरफ बॉल में लग जाएं मेडियम फ्लेम पे एक साइड पलट देते हैं एक साइड से गोल्डेन हो चुका है अब यह दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुका है इसे फ्राई करने में चार मिनट लगा है दोनों साइड से मेरे चीजबॉक्स रेडी है आप देख सकते हैं अगर यह मेरी रेशपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब कमेंट शेयर करें तैंक्यूद झाल झाल झाल